Hi kids and welcome back to Fun Learn with Ojaswi Rawat. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं handwriting इम्प्रूव करने के कुछ बहुत ही आसान tips and tricks. वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसके आने वाले पार्ट आपसे मिस ना हो जाएं। तो जैसे कि आप जानते हैं, हमारी handwriting एग्ज़ाम के वक्त बहुत ही बड़ा रोल अपनाती हैं। जब आपके टीचर आपका एग्ज़ाम चेक करते हैं तो वो सबसे पहले आपकी handwriting देखते हैं। अगर आपकी handwriting अच्छी नहीं होती तो उन्हें समझने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और आपके मार्क्स भी कट सकते हैं, क्योंकि उन्हें आपकी handwriting तो समझ ही नहीं आएगी। और अगर आपकी handwriting अच्छी है तो उन्हें आपका एग्ज़ाम चेक करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और आपको अच्छे मार्क्स भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको भी अपनी handwriting सुधारनी है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा और इसे स्टेप बाय स्टेप एंड तक देखिएगा। Tip number one, take best quality of pencil, eraser, sharpener and copy. आपको अच्छी क्वालिटी की pencil, eraser, sharpener and copy use करनी चाहिए। पेंसिल मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप अप्सरा की पेंसिल यूज़ करें। ये है अप्सरा की पेंसिल। आप इसे यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये एक्स्ट्रा डार्क है और आपको लिखने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी इससे। और ये ज़रूरी नहीं है कि आप अप्सरा की ही पेंसिल इस्तेमाल करें, आप कोई भी पेंसिल यूज़ कर सकते हैं जो डार्क हो। इरेज़र मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप इरेज़र डॉम्स की लें। यह है डॉम्स की इरेज़र, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथली आपकी जो मिस्टेक्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा स्मूथली ये इरेज कर देती हैं। शार्पनर मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप अप्सरा का शार्पनर यूज़ करें, क्योंकि ये बहुत ही स्मूथली आपकी पेंसिल अप्सरा को शार्प कर लेता है। And at the last copy, आपको छोटे बच्चों वाली इंग्लिश की कॉपी यूज़ करनी चाहिए if you are a beginner. कुछ इस टाइप की कॉपी आपको यूज़ करनी चाहिए क्योंकि इसमें लाइंस होती हैं जो आपको लिखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। आपको इस टाइप की कॉपीज़ नहीं यूज़ करनी है अगर आपको handwriting इम्प्रूव करनी है, क्योंकि इसमें लाइंस नहीं होती हैं और आपके शब्द छोटे बड़े हो सकते हैं, जिससे आपकी handwriting बिल्कुल भी इम्प्रूव नहीं होगी। लेकिन इसमें लाइंस होती हैं जिससे आपके शब्द एकदम इक्वल साइज़ के होंगे और आपकी handwriting भी इम्प्रूव होगी। अगर आप बिगनर हैं तो इसे ज़रूर ट्राई करिए। ये नोटबुक्स मैं आपको विजेता या क्लासमेट की ज़्यादा प्रेफर करूँगी because it has a very good quality of paper. Number two, hold your paper. आपको अपना पेपर होल्ड करके रखना चाहिए। अगर आप राइट हैंडेड पर्सन हैं तो आपको अपना पेपर लेफ़्ट हैंड से होल्ड करना चाहिए और अगर आप लेफ़्ट हैंडेड पर्सन हैं तो आपको अपना पेपर राइट हैंड से होल्ड करना चाहिए, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि अगर हम कॉपी को होल्ड नहीं करेंगे तो उसके पेजेस उड़ने लगेंगे, जिससे आपकी handwriting ख़राब हो सकती है। नंबर थ्री, मेक कर्व्स। आपको ज़्यादातर कर्व्स बनाने चाहिए, like circles, semi circles, vertical lines, horizontal lines and slanting lines. तो आपको इस प्रकार से कर्व्स बनाने चाहिए और ये आपको डेली के डेली प्रैक्टिस करनी चाहिए। आप चाहें तो स्टेशनरी की दुकान से कर्व्स की बुक भी ला सकते हैं और उससे कर्व्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं। Number four, sit straight. आपको लिखते समय हमेशा स्ट्रेट बैठना चाहिए। अगर आपकी बैक में दर्द होगा तो आपका कंसंट्रेशन दर्द में ही होगा, handwriting में नहीं। फाइव, एक्सरसाइज योर हैंड्स. अब ये जो मैं आपको टिप बताने जा रही हूँ इसे आपको हमेशा लिखने से पहले करना है। आपको अपने हाथों की एक्सरसाइज करनी चाहिए कुछ भी लिखने से पहले। अगर आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो आपके हाथों में दर्द हो सकता है। एक्सरसाइज कैसे? आपको अपने हाथों को दो या तीन सेकंड तक या फाइव टू टेन सेकंड तक आपको रोल करना चाहिए, कुछ इस तरह से। अगर आप राइट हैंड के पर्सन हैं तो आपको राइट हैंड को रोल करना चाहिए और अगर आप लेफ्ट हैंडेड पर्सन हैं तो आपको लेफ्ट हैंड को रोल करना चाहिए five to ten second at least. इससे आपकी मसल जो है हैंड की वो एकदम लूज हो जाती हैं और आपको लिखने में कोई भी प्रेशर नहीं पड़ता। नंबर सिक्स, प्रैक्टिस। अगर आप इन सारे टिप्स को प्रैक्टिस करेंगे और अपनी handwriting के लिए हाफ एन आवर निकाल कर वन पेज डेली लिखेंगे, then I will definitely sure आपकी handwriting बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगी। वेल, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट पार्ट आपका मिक्स ना हो पाए। So thank you for watching everyone.